The Second Coming by William Butler Yeats, that is W B Yeats, जिनको शॉर्ट में हम लोग डब्ल्यू बी ईट्स भी बोलते हैं। William Butler Yeats का जन्म, जैसा कि मैंने यहाँ बताया है, 1865 में हुआ था, मरे थे 1939 में। ये एक्चुअली आयरलैंड के ये पोएट थे, आयरलैंड के। डबलिन वो जगह था जहाँ इनका जन्म हुआ था और वहीं पर उन्होंने अपना पढ़ाई लिखाई कंप्लीट किया था और आगे भी जा कर के दूसरे, अ, मतलब वो, अ, हायर क्लासेस उन्होंने हायर स्टडीज़ भी कंप्लीट किया था। Studied at the school art in Dublin, वो स्कूल आर्ट था इन डबलिन, वहाँ पर वो अपना पढ़ाई लिखाई कंप्लीट किए थे। John Sherman and Dhoya, the wild swans at Cooley, the winding stair etcetera, ये इस तरह के उनके मशहूर पोएट्रीज हैं, पोएम उन्होंने जो लिखा था वो यहाँ पर मेंशन है। अच्छा, इन्होंने डबलिन हर्मेटिक सोसाइटी और एबी थिएटर डबलिन में स्थापना करवाया था, स्थापित किया था, फाउंडेड। और ये नोबेल प्राइज इनको मिला था फॉर लिटरेचर, ठीक है ना, लिटरेचर के लिए इनको नोबेल प्राइज मिला था 1923 में। ओके, इस चैप्टर में पोएट ने दरअसल जीसस क्राइस्ट के सेकंड कमिंग, मतलब दोबारा आने, जिसको हम लोग है पुनर्जन्म कहते हैं, बोलते हैं ना, तो पुनर्जन्म तो इंसानों के लिए ये शब्द का इस्तेमाल किया जाता है, पुनर्जन्म। लेकिन जो देवता लोग होते हैं, जो भगवान आते हैं ना, उनको अवतार कहा जाता है, है ना। तो दरअसल William Butler Yeats को उनको उम्मीद है कि दोबारा से इस धरती पर सेकंड कमिंग होगा, किनका? जीसस क्राइस्ट का, इस धरती पर दोबारा से होगा। कारण लगभग 2000 साल तो हो गया, किनका? जीसस क्राइस्ट का गए हुए। तो अब 2000 साल बाद पोएट क्या देखते हैं कि अब का जो समाज बना हुआ है, अभी का जो सोसाइटी है, ये जो वर्ल्ड है, अभी जो जिस तरीका से दुनिया चल रहा है, जिस तरीका से संसार चल रहा है, खास तौर पे वो अपने क्रिश्चियन कम्युनिटी के लोगों को ही वो देख रहे हैं और उनको देख करके वो कह रहे हैं, उनको ये विश्वास है कि आने वाले समय में दोबारा जीसस क्राइस्ट को इस धरती पर आना होगा, सेकंड कमिंग होगा। किनका? जीसस क्राइस्ट का। ओके, वही वो कह रहे हैं कि turning and turning in the widening gear, ये संसार, ये दुनिया पूरी तरह से टर्न कर रहा है, और वो भी क्या तेज रफ्तार से, वाइडनिंग गियर। गियर गाड़ी में जो लोग गाड़ी चलाते हो, बाइक वगैरह चलाते हो तो पैर वाला गियर लगाते हो, और जो कार चलाते हैं वो लोग हाथ वाला गियर लगाते हैं। गियर करने, गियर चेंज करने से, टर्न करने से क्या होता है जी? स्पीड कंट्रोल होता है, स्पीड बढ़ता है और बढ़ता है या घटता है, है ना। तो वही वो कह रहे हैं कि तेज रफ्तार से जो ये संसार जो है ना, इसका गियर जो है ना चेंज हो रहा है, turning and turning in the widening gear, तेज रफ्तार से। और द फाल्कन यानी कि जो क्रिश्चियंस हैं, यहाँ फाल्कन एक्चुअली अगर, अ, डिक्शनरी में इसका मीनिंग देखोगे आप तो ये एक तरह का बर्ड है। एक फाल्कन जो होता है ना, एक बर्ड होता है, बड़ा मानी बड़े शरीर वाला बर्ड होता है। लेकिन नहीं, यहाँ पर बर्ड का सेंस नहीं है, यहाँ क्रिश्चियंस मतलब जो लोग क्रिश्चियनिटी को फॉलो करते हैं उनके लिए राइटर ने द फाल्कन वर्ड का यूज किया है। वही वो कह रहे हैं कि the falcon can not hear the falconer. Falcon जो है ना, क्रिश्चियन जो है ना, वो फाल्कनर की बातें नहीं सुन रहे हैं। फाल्कनर याद रखना गॉड को बोला गया है, और यहाँ गॉड का मतलब जीसस क्राइस्ट। यहाँ फाल्कनर का मतलब कौन बोलो? जीसस क्राइस्ट। तो जो क्रिश्चियंस हैं वो जीसस क्राइस्ट की बातों को भूल रहे हैं। जो क्रिश्चियन है, आज का जो समाज है, क्रिश्चियन समाज, जो आज का संसार है, वो पूरी तरह से जीसस क्राइस्ट के बातों को भूल रहा है, या जीसस क्राइस्ट के बताए हुए मोरल वैल्यूज को लोग क्या कर रहे हैं, भूल रहे हैं। थिंग्स फॉल अपार्ट, सारे चीज एक तरफ होते चले जा रहे हैं, सारे चीज जितना भी मोरल वैल्यूज है वो सब एक तरफ चलता चला जा रहा है। The centre can not hold. Centre कहने का मतलब जो राजा, जो किंग लोग पूरे समाज को होल्ड करके रखते थे, आज का समाज अब उनके होल्ड में नहीं है, उनके पकड़ में नहीं है, उनके हाथ में अब नहीं है। Mere anarchy is loosed upon the world. पूरे दुनिया में anarchy अब धीरे धीरे खत्म हो गया। एक समय था, ए, एक समय था कि पूरे विश्व में पूरा ब्रिटिश साम्राज्य जो था फैल रहा था। हाँ या ना, पहले बताओ। ब्रिटिश साम्राज्य फैल, और जैसे जैसे ब्रिटिशर्स फैल रहे थे वो अपना क्या कर रहे थे, अपने धर्म को, अपनी किताबों को, अपनी बातों को पूरे लोगों तक माने क्या कर रहे थे, फैला रहे थे, बढ़ा रहे थे सबको। लेकिन अब क्या हो गया, ये पूरी तरह से हम लोग अपना वर्चस्व जो है लूज कर चुके हैं, खो चुके हैं। कहाँ? अपॉन द वर्ल्ड, पूरे संसार में से। The blood dimmed tide is loose, रक्तपात जो है ना धीरे धीरे वो लूज होता चला गया, खत्म होता चला गया। And everywhere the ceremony of innocence is drowned, हर जगह सेरेमनी ऑफ इनोसेंस, जो मासूम होते हैं ना उनका मतलब ड्रॉन्ड किया हुआ, मतलब जैसे जैसे उनका पतन हो रहा है उसी चीज का, मासूमों का पतन कहने का मतलब धीरे धीरे समाज जो है ना धरातल की तरफ में जा रहा है और इस बात का सेरेमनी चल रहा है, इसी बात का लोग एंटरटेन कर रहे हैं। The best lack all conviction, जितने बेस्ट लैक हैं सब कन्विक्शन में चला गया, सब धीरे धीरे नष्ट हो रहा है। While the worst are full of passionate intensity, जबकि जो वर्स्ट है, जो खराब है, वो धीरे धीरे पैशनेटली क्या कर रहा है, इंटेंसिटी, वो गहराता चला जा रहा है पूरे समाज में। माने क्या, बुराई धीरे धीरे फैलता चला जा रहा है, जो बेस्ट होना चाहिए, जो बेहतर होना चाहिए, वो धीरे धीरे बदलता चला जा रहा है, खत्म होता चला जा रहा है। राइटर को, डब्ल्यू बी ईट्स को एक उम्मीद है कि भले ही समाज धीरे धीरे खत्म हो रहा है, बुराइयां जो है ना चारों तरफ हावी हो रही हैं, लेकिन उनको एक विश्वास है, some revelation is at hand, लेकिन कुछ ना कुछ एक बदलाव, एक चेंजेस जो है ना हाथ के सामने दिखाई दे रहा है। लग रहा है कि कुछ माने बदलाव जो है ना अब सामने है। Surely the second coming is at hand, अब दोबारा बहुत जल्द सेकंड कमिंग होने वाला है। अच्छा, किनका सेकंड कमिंग होने वाला है? इसी समाज में जीसस क्राइस्ट का अब दोबारा आगमन होने वाला है। The second coming, ए दोबारा आगमन। Hardly are those words out when a vast image out of spirituous mundi, कहने का मतलब बहुत मुश्किल से ये समझ में आ रहा है, क्योंकि दूर से वास्ट मुंडी, एक बड़ा सा स्पिरिचुअल मुंडी जो है ना, स्पिरिचुअल मुंडी समझते हो, स्पिरिचुअल मुंडी, स्पिरिचुअस मुंडी कहने का मतलब होता है जो अध्यात्म लिए हुए, जो धार्मिक बातों को लेकर के, जो अध्यात्म लेकर के जो चलता हो, सोचता हो, वो जो है ना आता हुआ दिखाई दे रहा है। अध्यात्म माने जो रूहानी बातें लेकर के, जो हमेशा माने जिसको बोलते हैं मजहबी बातें जिसको बोल सकते हो, ठीक है ना, उर्दू में मजहबी, हिंदी में धार्मिक, और ऐसे हम लोग उर्दू में रूहानी भी बोलते हैं, और स्पिरिचुअल हम लोग बोलते हैं अध्यात्म वाले बातों को लेकर के जो आएंगे। ट्रबल्स माई साइट, वो मेरे नज़र को पूरी तरह से ट्रबल्स कर रहा है। समवेयर इन सैंड्स, मुझे दिख रहा है कि उन बालू में, कहाँ का बालू, सैंड्स ऑफ डेजर्ट, जो रेगिस्तान है, दूर रेगिस्तान में बालुओं के बीच से मुझे दिखाई दे रहा है कि कौन आ रहा है, a shape with lion body, एक ऐसा व्यक्ति आ रहा है जिसका शरीर जो है ना लायन की तरह है, शेर की तरह। And the head of a man, शरीर तो शेर का है और माथा किसका है, मैन, इंसान का, जो कि बहुत ही ताकतवर है, ठीक है ना। ए गेज ब्लैंक, पूरी तरह से अंधेरा, माने पूरा खाली दिखाई दे रहा है। And pitiless as the sun, और वो एकदम इतना उसके अंदर में चमक है जो कि पीटीलेस माने जो कि बिना दया का है, जैसे कि सूरज, सूरज जो है बिना दया किए अपना क्या करते रहता है, अपना रोशनी को बिखेर रहा होता है। वैसे ही ये जो मुंडी आ रहा है वो ऐसा ही, ये जो माने शरीर आ रहा है पूरा लायन वाला शरीर और ह्यूमन इंसान वाला मुंडी लेकर के, वो जो है ना पूरा निर्दयी होकर के आ रहा है सामने। Is moving its slow thighs, ये स्लो धीरे धीरे अपने थाई को मूव करता हुआ, अपने पैर को देखो, अपने पैर को ऐसे धीरे धीरे मूव करता हुआ वो हमारे तरफ आ रहा है। While all about it reel shadows, और इसके पीछे पीछे पूरा सब कुछ घूम रहा है, reel in the indignant desert birds, और उसके आसपास जो है ना रेगिस्तान के जो बर्ड्स हैं वो उड़ते हुए दिखाई दे रहे हैं। द डार्कनेस ड्रॉप्स अगेन, और ये अंधेरा अब धीरे धीरे ड्रॉप कर रहा है। ड्रॉप्स अगेन कहने का मतलब ये जो अंधेरा जो छाया हुआ है, एक्चुअली पूरे संसार में राइटर के नज़र में जो पाप, जो खराब चीज़ें जो फैली हुई हैं, उसी को वो कहते हैं डार्कनेस। ये डार्कनेस जो है ना पूरी तरह से ड्रॉप्स अगेन, पूरा समाप्त होने वाला है दोबारा। But now I know that twenty centuries of stony sleep, हमको ये भी पता है कि 2000 साल, 20 सेंचुरी है ना, 2000 साल हो गया, अरे 20 सेंचुरी मिलाओगे तो 2000 हो जाएगा। तो स्टोनी स्लीप, एकदम पत्थर दिल इंसान होकर के हम लोग सोए 2000 साल तक, माने जीसस के जाने के बाद। और अब we are waxed to nightmare by a rocking cradle, ऐसा लगता है जैसे कोई नाइटमेयर, जैसे, जैसे स्वप्न में कोई खोया हुआ व्यक्ति हो, वो परेशान होकर के जागा हो। एंड व्हाट रफ बीस्ट, और कितना खराब वो बीस्ट की तरह, यानी कि पशु की तरह। It's hour come round at last, ये सब का समय अब आखिर होने वाला है, सब कुछ समाप्त होने वाला है। क्यों? क्योंकि स्लाउसेस टुवर्ड्स, कहीं ना कहीं बेथलेहम टू बी बॉर्न, बेथलेहम में कहीं ऐसा नहीं लग रहा है कि कोई जन्म लेने वाला है। बेथलेहम, बेथलेहम मैंने बताया था आज का इजराइल और पैलेस्टीन, जिसको फिलीपींस बोलते हैं, इजराइल और पैलेस्टीन के बीच का एक गांव है जहां पर बेथलेहम में जीसस क्राइस्ट का क्या हुआ था, जन्म हुआ था। आज वो डिवाइडेड है, उस समय डिवाइडेड नहीं था, वो एक था। तो बेथलेहम उस गांव में ऐसा लग रहा है कि कोई जन्म लेने वाला है। कौन जन्म लेने वाला है? जीसस। नहीं समझे? जीसस क्राइस्ट। इसलिए चैप्टर का नाम क्या पड़ा है? Second Coming, दोबारा आगमन, है ना, फिर से दोबारा आगमन।